Hello Friends, स्वागत है आपका आपने चनल HSE Safety Guru में आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं Lost Time Incident के बारे में और इसके बाद साथ में हम जानेंगे Lost Time Incident Rate और Lost Time Incident Severity Rate को के से केलकुलेट किया जाता है और इसके साथ में हम ये जानने वाले हैं जब हम Lost Time Incident Rate को केलकुलेट करते हैं तो इसका एक फार्मूला होता है तो Lost Time Incident Rate बराबर Numbers of LTI multiply by 2 lakh divided total working hours तो Friends, अभी आपके मन में एक खयाल आया होगा कि इसमाजोड ये है 2 lakh ये केसे आया तो इसके वाले में हम आगे जानेंगे ओके तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले ये जानते हैं कि Lost Time Incident यानि कि होता क्या है एक एसी इंजूरी होती है जो करमचारी को जिसकी वजा से वो अपने रेगुलर काम पर नहीं जा सकता वो अपसेंड रहता है जिससे वो डेली जो प्रोडेक्टिविटी होती है उसमें भी नुक्सान होता है और जो इंजूरी हुई है उसे रेकवरी होने में टाइम लग जाता है और उस परसन को अपने काम पर आने के लिए 48 होरस से ज़्यादागा समय लग सकता है तो ऐसे इंसिडेंट को हम लोस टाइम इंसिडेंट की केटिगरी में लिया जाता है तो चलिए अब ये जानते हैं कि लोस टाइम इंसिडेंट रेट को हम कैसे केलकुलेट कर सकते है तो लोस टाइम इंसिडेंट रेट का एक फार्मूला होता है लोस टाइम इंसिडेंट रेट बराबर नमबर्स ओप LTI multiply by 2 lakh divided by total working hours इस फर्मूले की सहिता से हम लोस टाइम इंसिडेंट रेट को calculate कर सकते हैं फिर इसके बाद हम लोस टाइम इंसिडेंट सिउरिटी रेट को हम कैसे calculate कर सकते हैं तो इसका फार्मूला हम जानेंगे फार्मूला है लोस टाइम इंसिडेंट सिउरिटी रेट बराबर नमबर्स ओप डेज लोस multiply by 2 lakh divided by total working hours तो बात करें इसकी कि 2 lakh कैसे आता है ये जो 2 lakh की ट्रम से है ये ओसा की ओर से आई है अब ये कैसे है इसके बारे में भी अब समझते है ओसा ने ऐसा माना कि एक साल में 50 week काम के होते है और ओसा की requirement के अनुसार एक परसन एक दिन में 8 गंटे काम करना चाहिए और ओसा के अनुसार एक विक में एक परसन केवल 5 दिन काम कर सकता है तो इसके अनुसार हम calculate करते है 50 multiply by 8 multiply by 5 टोटल अंसर है इसका 2000 तो ये 2000 working hours है एक परसन का तो उसा ने माना कि 100 employee यदि एक साल में काम करते है तो उनका total working hours हो जाएगा 2000 multiply by 100 तो बराबर जो अंसर आएगा 2 lakh आता है तो ऐसा है कि 100 employee का 1 year का working hours 2 lakh है तो आपको समझ में आ गया होगा कि उसागी ये जो 2 lakh की term है ये कैसे आती है तो दोस्तों आपने इस वीडियो के माध्यम से ये जान लिया होगा कि lost time incident rate ये क्या होता है फिर हमने देखा कि lost time incident rate और lost time incident security rate को हम कैसे calculate कर सकते है और इसके साथ हमने ये देखा कि 2 lakh की जो ओसागी term से ये कैसे आती है तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो एक like, share और subscribe जरूर करे मिलते हम next वीडियो में जब तक अपना ख्याल रखे take care, bye